नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। हम के राष्ट्रीय अध्यक्ष और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi के सरकारी आवास पर 27 दिसंबर को एक भोज होना है, जिसकी तैयारियां उनके आवास पर चल रही है। ऐसे में आपको बता दें कि बीते दिनों Jitan Ram Manjhi के तरफ से ब्राह्मणों को और पंडितों के खिलाफ अभद्र भाषाओं का प्रयोग किया गया था। Jitan Ram Manjhi के तरफ से काफी विवादित बयान सामने आए थे। ऐसे में वो अपने बयानों पर लगातार टिके रहे, वो अपनी बात से पीछे हटने को तैयार नहीं है। साथ ही साथ माफीनामे में भी उन्होंने यह तक कह दिया कि उन्होंने ब्राह्मणों को जो ठेस पहुंचाई है उसके लिए भले ही वो माफी मांग रहे हैं, लेकिन ब्राह्मणवाद के खिलाफ वो हमेशा रहेंगे और इसके खिलाफ जो लड़ाई है वो उनकी तरफ से हमेशा जारी रहेगी। जिसके बाद बिहार की राजनीति में हड़कंप मचता हुआ नजर आया। विपक्षी दल साथ ही साथ जो लोग Jitan Ram Manjhi के बयान से संतुष्ट नहीं थे उनके खिलाफ मोर्चा निकालना शुरू कर दी। उनके सरकारी आवास के सामने भी काफी प्रदर्शन किया गया। ऐसे में Jitan Ram Manjhi ने ये इस बात का ऐलान कर दिया कि वो पंडितों और ब्राह्मणों के लिए अपने आवास पर भोज रखेंगे और ये भोज 27 दिसंबर को रखा जाएगा। लेकिन अब Jitan Ram Manjhi की तरफ से एक और बात सामने आ रही है, जहां पर उन्होंने अपने इस भोज का नाम ही पूरी तरीके से पलट दिया है। ऐसे में जहां इस भोज का पहले नाम ब्राह्मण पंडित भोज रखा गया था, तो वहीं अब इस भोज का नाम पंडित दलित एकता भोज रख दिया गया है। क्या कुछ अपडेट आ रही है भोज को लेकर, क्या कुछ तैयारियां चल रही है Jitan Ram Manjhi के सरकारी आवास पर और क्या कुछ कहा है Jitan Ram Manjhi ने ब्राह्मणों को लेकर, पंडितों को लेकर और आने वाले भोज के कार्यक्रम को लेकर, आइए ये पूरी बात जानते हैं। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi के आवास पर 27 दिसंबर को भोज होने वाला है। एक कार्यक्रम में पंडितों को गाली देने के बाद उन्होंने एक दिन पहले ही आयोजन की जानकारी दी थी। अब सोमवार को होने वाले कार्यक्रम का नाम ब्राह्मण दलित एकता भोज रख दिया गया है। इसके पहले इसे ब्राह्मण पंडित भोज नाम दिया गया था। हम की ओर से इस भोज में शामिल होने के लिए ब्राह्मणों और पंडितों को शर्त पर न्योता दिया गया है। हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा यानी हम की ओर से कहा गया था कि भोज में वही ब्राह्मण और पंडित शामिल हो सकते हैं जो मांस मदिरा का सेवन ना करते हो और कभी चोरी डकैती ना की हो। बता दें कि ब्राह्मण पंडितों को गाली देकर चर्चा में आए बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi अपने आवास पर भोज देने जा रहे हैं। इसमें हर कोई शामिल नहीं हो सकता है। पहले भोज में केवल पंडितों को ही आने की बात कही गई थी। गुरुवार को जारी बयान में शर्त दी गई थी कि जो ब्राह्मण मांस मदिरा का सेवन ना करते हो और कभी चोरी डकैती ना की हो, वो भोज में शामिल हो सकते हैं। 27 दिसंबर को दोपहर 12 बजे अपने सरकारी आवास पर खुद ऐसे लोगों को manjhi अपने हाथों से भोजन परोसेंगे। वहीं भोज कार्यक्रम में शुक्रवार को थोड़ा परिवर्तन किया गया है। सोमवार को होने वाले कार्यक्रम में अब ब्राह्मणों के साथ दलितों को भी इसमें जोड़ा गया है, यानी jitan ram manjhi के भोज में पंडितों के साथ दलित भी शामिल हो सकेंगे। हम के राष्ट्रीय प्रवक्ता दानिश रिजवान ने बताया कि manjhi भोज में खुद अपने हाथों से ब्राह्मणों और दलितों को भोजन परोसेंगे। कार्यक्रम में ब्राह्मण दलित शामिल हो सकते हैं। शुक्रवार को बिहार के मंत्री MukeshSahni ने manjhi से उनके आवास पर जाकर मुलाकात की। इस दौरान विधान परिषद चुनाव, सरकार के आयोग, बोर्ड एवं समितियों के गठन, अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग के साथ यूपी चुनाव पर दोनों नेताओं की बातचीत हुई है। जहां एक तरफ बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री jitan ram manjhi की तरफ से ये बयान जारी किया गया कि वो अपने आवास पर 27 दिसंबर को ब्राह्मणों को भोज खिलाएंगे, तो वहीं अब इस भोज में दलितों को भी जोड़ा गया है, यानी कि अब ये ब्राह्मणों के साथ साथ दलितों का भी भोज होगा। दलित ब्राह्मणों के साथ बैठकर भोज में खाना खाएंगे और jitan ram manjhi खुद दलितों और ब्राह्मण को अपने हाथ से खाना परोसेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए news4Nation में। नमस्कार।